सिंथेसिस अफ मिफेमिनिक एसेड इसकी सिंथेसिस होगी, हमारा फॉस्स कंपाउंड होगा वह होगा पोटेशियम 2-Bromo, बेंजोईड की रियक्षिन जब 2-3-Dimethyl-Bengenamine के साथ होगी तो क्या होगा हमारा मिफेमिक एसेड सिंथेसाइज होगा, इसका mode of action होगा, हमारा ज कोक्स 2 की presence में प्रोस्टा ग्लाइडिंग बनेगा जो की हमारा responsible होता है पेन और इंफ्लामेटरी इंफ्लामेशन के लिए मिफैमिनिक एसिड जाएगा यह हमारा non selective कोक्स 1 कोक्स 2 inhibitor है जो जाएगा यह कोक्स को इंडिबिट कर देगा इसकी यूज किया है हमारा antipyretic, anti-inflammatory or pain